android 12 का अपडेट आने वाला है, जो android 6 के ऊपर के फ़ोनों में आपको देखने को मिलेगा। तो वो कंपनीज़ देखेगी कि किन किन फ़ोन्स में उन्हें अपना अपडेट देना है। आज हम सिर्फ इनके फ़ीचर्स की बात करेंगे कि क्या कुछ नया आने वाला है इनमें। तो चलिए सीधे इन फ़ीचर्स पर एक नज़र डाल लेते हैं। पहला फीचर है एसएमएस मार्क करने का। इसमें क्या होगा कि जैसे आप व्हाट्सएप में किसी मैसेज को मार्क कर सकते हो या ईमेल में भी आप मैसेज को स्टार देकर रख सकते हो और बाद में उन्हें ढूँढने में आपको आसानी होती है। इसी तरह इसमें भी होगा। android की एसएमएस ऐप में भी end to end encryption introduce किया जाएगा, जिससे एसएमएस सिक्योरिटी को मजबूती मिलेगी और आप एसएमएस सॉर्ट करने में आसान और समर्थ हो जाओगे। आपको दूसरा फीचर जो मिलेगा वो है स्मार्ट गूगल असिस्टेंट का। हाँ, हम मुझे पता है कि गूगल असिस्टेंट पहले ही था, पर वो इतना स्मार्ट नहीं था, लेकिन अब इसमें आप जो भी बोलोगे वही गूगल असिस्टेंट करेगा। अगर आप बोलोगे कि व्हाट्सएप खोलकर राहुल को मैसेज कर दो तो वो स्मार्टली तरीके से राहुल को मैसेज करेगा और अपने आप उसे सीन भी करेगा अगर आप उसे देखने के लिए बोलते हो तो। ये एकदम स्मार्ट तरीके से करेगा कार्य और आपको बता देगा कि यह यह मैसेज राहुल की तरफ से आपको आया है। android ये फीचर्स काफ़ी अच्छा क्रिएट करेगा। अगला फीचर है gaze detection for voice access. ये बहुत अच्छा फीचर है। आप अपने फ़ोन की अपनी आवाज़ से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपकी कोई आवाज़ रिकॉर्ड कर लेता है तो वो तो आपके फ़ोन को चला सकता है, कुछ भी आपके फ़ोन से निकाल सकता है, पर ये तभी काम करेगा जब आपके हाथ में आपका फ़ोन होगा, वरना तो ये सिक्योरिटी का इशू बन जाएगा। तो इसीलिए सिक्योरिटी को डबल कर दी गई है और आपके हाथ ना दुखे इसलिए गेज कंट्रोल इंट्रोड्यूस किया गया है और जो काफ़ी फास्ट भी है। नेक्स्ट फीचर बहुत काम का है ये ये है अर्थक्वेक अलर्ट सिस्टम, जो बहुत से स्टेट में आ चुका है और android अब बाकी स्टेट्स में भी इसको अवेलेबल करवा देगा अपने android 12 के द्वारा। अगर आपको इसके बारे में पहले ही पता होगा तो आप कुछ सावधानी उठा सकोगे। आपको पता होगा अर्थक्वेक के साथ कुछ आफ्टर शॉक्स भी आते हैं, आपको पहले पता होगा तो आप बच सकोगे और औरों को भी बचा सकोगे। जहां ज़्यादा अर्थक्वेक आते हैं वहां ये पहले ही इंट्रोड्यूस करा दिया गया है और android से सभी के पास अब अवेलेबल हो जाएगा।
अगला फीचर है android ऑटो का। आपको जो फ़ोन है उसे एक स्मार्ट कार सिस्टम जो महंगी कारों में होता है, पार्किंग स्पेस ढूंढने के लिए वगैरह, और नेविगेशन में आपको तो पता ही होगा गूगल कितना इम्प्रूव कर रहा है। आप कार को अपने फ़ोन से सिंक्रोनाइज करके कॉल मैसेज रिसीव कर सकते हो और उसे कार पार्किंग के लिए जगह भी ढूंढ सकते हो। ये कुछ फीचर है जो android 12 में देखने को मिलेंगे। ये अपडेट आपको android 6 के ऊपर के फ़ोन में देखने को मिलेगा, पर सभी के पास न्यू वर्जन वाले फ़ोन में ही मिलेगा। पुराने कौन रखता है, पर हमारे जैसे ही रखते होंगे जिसके पास इतना पुराना होगा। आईफोन 6 में आज भी अपडेट मिलता है जो सात आठ साल पुराना है, इसलिए कहते हैं आईफोन का कोई मुकाबला ही नहीं है। अगर आपको इसमें कोई फीचर अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।